हेलो दोस्तों, देखिए आज हम एक बेकार घर में पड़े डिब्बे का यूज़ करके इतना सुंदर सा हम हैंगिंग बनाने वाले हैं कि ये मार्केट से ऐसा लगेगा जैसे आप मार्केट से अभी ताज़ा ताज़ा ख़रीद के लाए हैं, पुराना भी नहीं, ताज़ा ताज़ा ख़रीद के लाए हैं। तो चलिए हम इसे स्टार्ट करते हैं कि हमने कैसे बनाया। सबसे पहले ना आप कोई ऐसा डिब्बा लीजिएगा जिसकी चारों साइज़ ना, मतलब चारों साइड एक सी हो, मतलब जैसे कि चकोर टाइप का हो एकदम, ऐसा आप डिब्बा लीजिएगा। फिर उसके बाद मैंने यहाँ ये पीसेज है ना, सॉरी पहले ही कट कर लिए थे, मैंने आपको दिखाया नहीं था, लेकिन मैं बता देती हूँ मैंने कैसे कट किए थे। एक्चुअली पहले मैं आपको ये बता देती हूँ, मैंने कट ये पहले इसलिए कर लिए थे क्योंकि आ, मतलब मेरा बेटा मुझे परेशान कर रहा था, तो मैंने इसलिए जब वो सो गया तो मैंने कट करके रख लिया, कुछ काम मेरा आसान हो जाएगा। लेकिन मैं अब आपको बता देती हूँ कि मैंने ये कैसे कट किए। मैंने जो हमारा बॉक्स था उसको कार्डबोर्ड पे रखा और उसके चारों ओर से हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा करके मैंने कट किया। दो मतलब दो बेंचेस तो हम इस तरीके से बनाएंगे और जो उसके टॉप पर हम एक छोटा सा बेंचेस बनाएंगे, वो जो हमने पहला पोर्शन कट करा है फिर उसका एक एक हाफ इंच कट करके कम करके फिर हमने ये वाला पोर्शन कट कर लिया है। मेरे पास यहाँ ना मजबूत वाला कार्डबोर्ड नहीं था, इसलिए मुझे दो तीन ये एक ऊपर एक ग्लू करने पड़े हैं। अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग वाला कार्डबोर्ड हो जो मोटा होता है तो वो एक से ही काम चल जाएगा। फिर देखिए इस तरीके से हमने दो बंचेस बनाए थे और जो छोटा वाला बंच बनाया था वो हम उस बड़े वाले के ऊपर रख देंगे। रखने के बाद फिर हम अपने वापस कार्डबोर्ड पर आ जाएंगे, सॉरी बॉक्स पर आ जाएंगे। और हमने इस पर एक ना पेंसिल से ड्रॉ बना, शेप बना लिया है। बहुत सिंपल सी शेप है। तीन साइड से हम सीधी लाइन करेंगे और ऊपर की साइड हम थोड़ा सा हाफ कर्व कर देंगे। ऐसे ही करते हुए आपको ऊपर की साइड हमें ये पूरा कट करना है। और इस तरीके से ही हम ना चारों साइज़ इसके कट कर देंगे। यार इसको कट करने में ना मेरा हाथ बहुत दुख गया था। क्यों? क्योंकि एक दिन पहले ही मैंने कोई कोई क्राफ्ट्स बनाया था जिसमें मुझे इस तरीके से कट करना था, तो मेरा ना ये अंगूठा और उंगलियों में बहुत दर्द हो गया था। तो आज के मतलब जब मैं इसको कट कर रही थी तो बड़े मुश्किल से ये कट हुआ। एक बार को तो मैंने सोचा कि यार रहने दो, हटो, नहीं हो रहा कट। फिर मैंने सोचा नहीं यार इतने इतने से में नहीं होता है, हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। फिर मैंने इसको मेहनत किया और कट किया। चारों साइड से मैंने सेम पोर्शन में इसको कट कर लिया है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से लगेगा जैसे जैसे कि कोई इमारत का नहीं होता, कुछ इस टाइप से ऐसा लगेगा। और नीचे का जो इसका ये वो हो रहा है ना, वो थोड़ा उस पर से कट करते हुए फट गया था, तो मैं इसे ग्लू की हेल्प से ना इसको पेस्ट कर दूंगी। देखिए इस टाइप से, ताकि ये स्ट्रॉन्ग रहे, मतलब एक सा फटा सटा ना हो। इस टाइप से हम इसको ग्लू कर देंगे। ग्लू करने के बाद देखिए हमारा क्या हो रहा है, जो हमने अपने पोर्शंस बनाए थे, बेंचेस बनाए थे, वो उनको अब लगाने की बारी है। एक को हम नीचे की साइड लगाएंगे, थोड़ा ये और स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और एक ना क्लियरिटी सी इसमें आ जाएगी, देखिए इस टाइप से। फिर एक हम इसके ऊपर लगाएंगे, जो जिसके ऊपर मैंने हमने छोटा वाला हाफ बंच लगाया था ना, वो वाला हम इसके टॉप पर लगाएंगे। इसके ऊपर हम हैंगिंग भी लगाएंगे, प्यारा सा इसको पूरा ही एक इमारत का लुक देंगे हम, जैसे पुराने ज़मानों की होती हैं, तो पूरा पूरा वो फील आएगा तो और अच्छा लगेगा।
इस तरीके से देखिए कवर होने के बाद फिर हमने एक बॉल लिया है, उसमें हमने फेविकॉल और थोड़ा सा पानी को मिलाकर अच्छे से मिला लेंगे। इसको ना काफ़ी अच्छे से मिला लेगा ताकि फेविकॉल और पानी आपस में ऐसे मिल जाए जैसे क्या, जैसे दूध और पानी, क्योंकि दूध जब पानी में मिल जाता है तो हम उसको अलग नहीं कर सकते। इस तरीके से इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। फिर हमने टिश्यू पेपर लिया है और टिश्यू पेपर को फिर हम जो हमने अपने मतलब जो ये आ, क्या बोलते हैं इसको, कार्डबोर्ड जो बीच में से अजीब सा लग रहा है ना, ये गैप गैप सा आ रहा है, ये टिश्यू पेपर ना उसको सारा कवर कर लेगा। तो आपको बहुत अच्छे से लगाना है। टिश्यू पेपर बहुत हल्का होता है तो इसको थोड़ा प्यार से करिएगा, पानी के साथ जाते ही एकदम फट जाता है। थोड़ा धीरे धीरे से प्यार प्यार से आप इसको सारा हमें जो अपने पूरा जो हमने बना रहे हैं हमें पूरा कवर करना है, ये ऊपर भी नीचे भी और साइडों में जो पतली पतली हमने लाइंस खींची हैं इसको भी सबको अच्छे से कवर करना है। और जब तक ये कवर हो रहा है प्लीज़ आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वरना आप बहुत अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी ईजी ईजी वीडियो आप मिसिंग कर देंगे। और कोई भी कमी लगी हो, कुछ भी सजेशन देना हो, कुछ बनवाना हो, कुछ करना हो तो उसके लिए कमेंट ज़रूर करिए, कमेंट ज़रूर करिए यार, मैं सबके कमेंट पढ़ती हूँ। फिर उसके बाद हमने क्या किया, हमने मोल्डेड क्ले ली है, दोनों क्ले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम, आप सोच रहे हैं हम इसका क्ले का क्या करेंगे, हम इसके क्ले का बनाएंगे हैंगिंग। और यार ये ना जो नीचे ये जो बेस है ये पता नहीं कहीं तो निकला था, मतलब कुछ लाई थी मैं ख़रीद के तो उसमें निकला था, अब ये नहीं पता कहाँ निकला था, लेकिन मैंने इसको संभाल के रख लिया था कि क्या पता कभी काम आ जाए। तो देखिए आज ये काम आएगा। तो हम इसके जो, हम इसको ना इसके टॉप पर लगा देंगे ताकि जैसे कभी हैंगिंग जैसा हो जाएगा, कभी लटकाना होगा तो इसमें काम करेगा कील वील में। फिर उसके बाद सूखने के बाद मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, मैं सारे पे ना ब्लैक कलर अप्लाई करूँगी क्योंकि मैं इसको ना एंटिक जैसा लुक देना चाह रही थी, तो वो ब्लैक कलर तो उसमें एकदम बढ़िया लगता है। तो देखिए ब्लैक कलर ऐसा कलर होता है ना, इसके नीचे जैसो करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती, बाकी कलर्स के नीचे ज़रूरत पड़ती है। तो इसके नीचे मैंने जैसो अप्लाई नहीं करके डायरेक्ट ही ऐसे कलर किया है। फिर गोल्डन कलर लिया और उसको ना हाथ की हेल्प से मैं अपनी उंगली से इस तरीके से ना सब पे उसको लगा दूंगी अच्छे से। मैंने ब्रश से नहीं लगाया, मैंने हाथ से लगाया है। ब्रश से ना कहीं कहीं ज़्यादा कहीं कहीं कम इस टाइप से कुछ लग जाता है। और फाइनल देखिए ये हमारा बन के ये रेडी हो गया है। बीच में मैंने फ्लावर लिया है, उसको फ्लावर पॉट रख दिया है और फिर मैं इसमें थोड़ा सा अगर चाहे तो आप इसमें लाइट्स लगा देते हैं, मैं लगाकर भी आपको दिखा देती हूँ। देखिए मैंने इसमें लाइट्स भी लगाई हैं और लाइट्स लगने के बाद तो यार सच में इसमें चार चांद लग गए हैं यार। इस मेहनत के लिए और इस सुंदर क्रिएटिविटी के लिए प्लीज़ लाइक ज़रूर बनता है। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी कमी हो कुछ भी हो प्लीज़ आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर काम करूँगी, ध्यान दूँगी। और हाँ, जैसे अभी तक आपने मुझे प्यार दिया है, मुझे इससे भी बहुत ज़्यादा प्यार की ज़रूरत है। और बस इससे ज़्यादा मैं आपको क्या कहूँ, वीडियो एंजॉय करें। Bye bye.